नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube चैनल biology series में। आज का वीडियो TET Exams के स्टूडेंट्स के लिए है, जो लोग टेट की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो सी टेट हो, यूपी टेट हो या कोई भी स्टेट लेवल का टेट है। इसमें हम जो भी जूनियर लेवल एग्जाम्स में सिक्स टू एट में के पेपर में, paper 2 में जो भी साइंस के क्वेश्चंस आते हैं हम उन्हें देखेंगे, कॉन्सेप्ट के साथ देखेंगे, डिस्कशन करेंगे। और भी स्टूडेंट्स जिनके एग्जाम में जनरल साइंस के क्वेश्चंस आते हैं, ये वीडियो उनके लिए भी हेल्पफुल है। ऐसा नहीं है कि ये टेट का पेपर है या इसमें टेट के क्वेश्चंस है और वो RRB या SSC में नहीं आने वाले, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप इस वीडियो को अंत तक देखें, निश्चित तौर पे आपको इसका प्रॉफिट मिलेगा ही मिलेगा। ठीक है, तो वीडियो को ज़रूर देखें, नोट्स बना लें। स्टूडेंट्स के कुछ कमेंट्स आए थे मेरे पास, पर्सनल मैसेजेस आए थे कि मैम थोड़ा सी टेट या यूपी टेट वगैरह के भी साइंस के क्वेश्चंस डालें। ये इसी के उपलक्ष्य में है, ऐसा नहीं है कि पीसीएस वगैरह पेपर बंद हो जाएँगे, उनके भी वीडियो मैं आपको देती रहूँगी। चलिए वीडियो को अंत तक देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अगर आपको ज़रा सा भी यूजफुल लगता है तो उसे लाइक करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए आज देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। तो क्वेश्चन देखिए है, फूल का चमकीला तथा आकर्षक अंश है। The bright attractive part of a flower is, किसी भी फूल का जो भी चमकीला और आकर्षक अंश होता है वो कौन सा होता है? ऑप्शंस देखिए, दलपुंज, बाह्य दल, दल, पुष्पवृंत। क्या कहेंगे आप, क्या होगा यहाँ पे आंसर? बिल्कुल पेटल्स। पेटल्स जो होते हैं वो कलरफुल होते हैं, पंखुड़ियाँ जो होती हैं वो कलरफुल होती हैं। कलरफुल क्यों होती हैं पंखुड़ियाँ? ताकि वो कीटों को अपनी तरफ आकर्षित कर सकें। ठीक है, पॉलिनेशन करवाने के लिए ये बहुत आवश्यक है कि इंसेक्ट्स उन पर आके बैठें ताकि पराग वगैरह का ट्रांसफ़र, पॉलन ग्रेन का ट्रांसफ़र हो सके। इसीलिए जो फ्लावर्स होते हैं वो अट्रैक्टिव होते हैं, ब्राइट कलर के होते हैं। ठीक है, तो अब ज़रा स्ट्रक्चर अगर हम किसी फ्लावर का देख लें, ज़रा समझिएगा कोरोला क्या होता है। यहाँ पे जो दलपुंज लिखा है ये क्या होता है? तो दल का एक ग्रुप, पेटल का ग्रुप, क्या मैंने कहा? ग्रुप ऑफ पेटल्स, जो पंखुड़ियां हैं उन्हीं के ग्रुप को हम क्या कहते हैं? कोरोला कहते हैं। ठीक है, जो दल है उसी के ग्रुप को, उसी के एक ग्रुप को हम दलपुंज कहते हैं। दूसरी बात होती है सेपल्स क्या है। यहाँ पे देखिए ये सेपल्स टर्म दिया हुआ है या बाह्य दल दिया हुआ है। मान लीजिए ये कोई फ्लावर है, मान लीजिए मैंने एक फ्लावर बनाया यहाँ पे, ठीक है, तो बाहर के साइड आपने एक हरे रंग का स्ट्रक्चर देखा होगा कुछ इस प्रकार का, ये ठीक है, यही जो ग्रीन कलर का भाग होता है इसे हम कहते हैं सेपल्स या बाह्यदल। इसका कार्य क्या होता है, ये किसी भी फूल को खिलने से पहले जब वो कली होती है ये उसको प्रोटेक्ट करता है, उसका बचाव करता है। प्रोटेक्शन ऑफ बड, बड यानी कि कली, कली को प्रोटेक्शन देता है। कौन देता है? सेपल्स देते हैं या बाह्यदल देता है। ठीक है, अब बात आती है पुष्पवृंत क्या होता है। तो मान लीजिए ये जो फ्लावर है, ये देखिए एक नीचे मान लीजिए डंडी है जिससे ये तने से लगा हुआ है, ठीक है, इसी को हम पुष्पवृंत या पेडिसल कहते हैं। समझ में आया? मान लीजिए कोई भी पुष्प है वो तने से ही अटैच रहेगा, ये तने से अटैच है, ये हो गया मान लीजिए सेपल, और ये हो गया मान लीजिए कोई कली है, फ्लावर है, ये है पेडिसिल, इसे कहते हैं पुष्पवृंत। समझ में आ गई बात? तो यहाँ पे हमसे क्या पूछा था कि ब्राइट और अट्रैक्टिव, अ, जो पार्ट है किसी फ्लावर का वो कौन सा होता है, तो वो दल होता है। ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो गया? यहाँ पे ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा सी। ठीक है, चलिए आगे देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है कॉलेरा is caused by. बहुत आसान से पूछा हुआ है कि कॉलेरा किससे होता है, बैक्टीरिया से, वायरस यानी कि विषाणु से, इंसेक्ट से, कीटों से, या टॉक्सिन। टॉक्सिन यानी कि कोई भी ऐसा केमिकल, मतलब जहरीला, आप जहरीला कह सकते हैं, ठीक है, ज-, कोई भी जहर, जहरीला प्रोडक्ट जो कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म सिक्रीट करता है उसे हम टॉक्सिन कह सकते हैं। ठीक है, तो कॉलेरा किससे होता है? आप सभी को पता है कॉलेरा एक जीवाणु जनित रोग है, बैक्टीरियल डिजीज है। ठीक है, अगर यहाँ पे ये पूछता कि कॉलेरा किस बैक्टीरिया की वजह से होता है, तो उस बैक्टीरिया का नाम है विब्रियो, ये ओ है, विब्रियो कॉलेरी। ठीक है, विब्रियो कॉलेरी। यहाँ पे देखिए, आप अगर नाम आता और लास्ट में कॉलेरी देखते तो आप आराम से पकड़ लेते, विब्रियो कॉलेरी किस बीमारी को उत्पन्न करते हैं, कॉलेरा। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। Next question, eggs are rich source of. अंडे उत्तम स्रोत हैं किस चीज के? फाइबर के, तंतुओं के, प्रोटीन के, कार्बोहाइड्रेट के या वसा के? बिल्कुल बताइए, प्रोटीन के अच्छे स्रोत होते हैं अंडे, इसमें सोचने की जरूरत ही नहीं है। प्रोटीन के बहुत अच्छे स्रोत होते हैं कौन? अंडे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, jute fibre is obtained from which part of the plant. पौधों के किस भाग से जूट तंतु पाया जाता है? देखिए, जूट के फाइबर आपने देखे हैं, घरों में बोरी वगैरह आती होगी, या जूट की रस्सियां गांवों में देखने को मिलती हैं। ठीक है, तो जूट की रस्सियां या जूट के जो बोरे होते हैं, तो ये जूट फाइबर एक, एक धागा मान लीजिए, ये जूट का जो एक धागा है ये कहाँ से प्राप्त होता है? तो देखिए जूट की खेती की जाती है, ठीक है, कहाँ पे? वेस्ट बंगाल साइड पे आप अच्छे से देख लोगे, वहाँ पे जूट की खेती की जाती है। उसके बाद इस प्लांट को, ठीक है, मान लीजिए काट कर, जब इसकी खेती हो जाए तो इसे काट कर क्या करते हैं, इस पूरे प्लांट को, पूरे प्लांट को कहाँ, बड़े-बड़े नाले होते हैं, नाले बनाए जाते हैं, ड्रेन्स की तरह होते हैं, उसमें पानी भरा होता है, उस पानी में उठा के गट्ठरों में, जैसे धान वगैरह कटते हैं, आपने गांवों में देखा होगा, तो एक बंडल बना लेते हैं, गट्ठर बना लेते हैं, वैसे ही जूट की भी कटाई करके एक बंडल बना लेते हैं, गट्ठर बना लेते हैं। उसके बाद इसे क्या करते हैं, उसी ड्रेन जिसमें पानी भरा हुआ है उसमें फेंक देते हैं। उससे क्या होता है, जो स्टेम है, जो तना है, तने में ही क्या है, फाइबर्स हैं, लेकिन सारे फाइबर्स क्या हैं, एक साथ जुड़े हुए हैं, ठीक है। मान लीजिए कोई तना है, इसमें सारे फाइबर्स एक साथ जुड़े हुए हैं। जब इनका रिएक्शन वाटर से होता है तो ये जो सारे फाइबर्स हैं वो अलग-अलग हो जाते हैं, ठीक है। तो हमें क्या पता चला कि जूट के जो फाइबर हैं वो किस भाग से प्राप्त होते हैं, तो स्टेम या तने से प्राप्त होते हैं। यहाँ पे ऑप्शन जो सी है, सी करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये बताइए, ये इसमें क्या कुछ बताने की जरूरत है। देखिए क्या है, rice and wheat can be termed as, चावल और गेहूं को नामित किया जाता है। दाल में रखेंगे, दाल की कैटेगरी में, अनाजों के रूप में, सब्जियों के रूप में, या फिर फलों के रूप में। बताइए जो आपके घर में चावल और गेहूं हैं, इनको आप क्या कहोगे? जाहिर सी बात है अनाज है, अनाज के रूप में है ये, तो ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो गया, ठीक है। जहां आपको लगता है वीडियो को पॉज करिए, क्वेश्चन को खुद से सॉल्व किया करिए, ठीक है। और नोट्स बनाना बिल्कुल मत भूलिए, यही आपको एग्जाम्स में काम देंगे। और रिवाइज करते रहिए नोट्स को। जिस दिन मेरी वीडियो नहीं आ रही है, सपोज आपको लग रहा है वीडियो आज नहीं आई किन्हीं कारणों की वजह से, आप पर पुराने नोट्स को उठा के पढ़ें, आप समय ना गंवाएं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पौधे जो अपना खाद्य बना सकते हैं कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं? ऑटोट्रॉफ, हेट्रोट्रॉफ, सैप्रोफाइट, पैरासाइट। मैंने आपसे एक बार कहा था RRB का जब मैं पेपर सॉल्व करवा रही थी आपको, कि आपको इंग्लिश के टर्म्स भी जानने हैं, हिंदी तो जानना ही जानना है। देखिए अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे ये क्वेश्चन इंग्लिश में है, यहाँ पे देखिए क्वेश्चन तो हिंदी में दे दिया, पर जो ऑप्शन है उसने क्या किया, ऑप्शन सेम इंग्लिश में ही रख दिए। अब अगर आपको इंग्लिश के टर्म्स नहीं आते तो आप क्या हो जाएंगे, कंफ्यूज हो जाएंगे। लेकिन ऐसा नहीं करना, अपने आप को बिल्कुल कंफ्यूज नहीं करना। यहाँ देखिए पहली बात, पैरासाइट क्या होते हैं, नीचे से देख लेते हैं, ठीक है। पैरासाइट वो एनिमल्स होते हैं या वो लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं जो किसी होस्ट बॉडी पे डिपेंड करते हैं। मैं क्लियरली सब बताऊंगी किस पे डिपेंड करते हैं, होस्ट बॉडी। होस्ट बॉडी कौन हो सकता है, हम हो सकते हैं, आप हो सकते हैं, कोई जानवर हो सकता है, कोई प्लांट हो सकता है, ठीक। जैसे बालों में जो जुएं पाए जाते हैं, वो क्या है, मान लीजिए हमारे शरीर पे ही है, हमारे पे ही डिपेंड कर रहे हैं, तो जुएं के लिए हम क्या हो गए, होस्ट बॉडी हो गए। होस्ट वो होता है जहां से पैरासाइट, ठीक है, परजीवी कहते हैं, जहां से पैरासाइट या परजीवी जो है वो न्यूट्रिशन लेता रहता है, पोषण लेता रहता है। जैसे जो जुआ है वो क्या कर रहा है, ब्लड सक कर रहा है, जिसके सर पे होगा उसका खून चूसेगा। आ रही है बात समझ में? तो ऐसे ही होस्ट बॉडी पे जो डिपेंड करते हैं उनको पैरासाइट कहते हैं। तो क्या प्लांट्स पैरासाइट हैं? यहाँ पूछ रहा है वो जो अपना भोजन स्वयं बना लेते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ऑटोट्रॉफ कहते हैं। ठीक है, कैसे? ये देखिए, ऑटो का मतलब होता है सेल्फ या स्वयं, और ट्रॉफ का मतलब होता है, ट्रॉफ्स का मतलब होता है फीडिंग, यानी कि पोषित करना। तो जो स्वयं को पोषित करते हैं वो कौन से हैं? ग्रीन प्लांट, हरे पौधे, उन्हें हम क्या कहते हैं? ऑटोट्रॉफ्स कहते हैं। ठीक है, अच्छा, हेट्रोट्रॉफ्स क्या होते हैं? हेट्रोट्रॉफ वो होते हैं जो पौधों पर निर्भर रहते हैं, या तो डायरेक्टली या तो इनडायरेक्टली। जैसे गाय भैंस डायरेक्टली है, ठीक है, और बाकी जो द्वितीयक उपभोक्ता आप कहते हैं, जैसे टाइगर हो गया, लॉयन हो गया, ये क्या इनडायरेक्टली हैं। तो हेट्रोट्रॉफ्स, हम भी हेट्रोट्रॉफ हैं, ठीक है, हम भी क्या है, हेट्रोट्रॉफ हैं, क्योंकि हम पौधों पे निर्भर करते हैं, चाहे डायरेक्टली करें चाहे इनडायरेक्टली करेंगे। फिर आती है सैप्रोफाइट्स क्या होते हैं? देखिए सैप्रोफाइट्स वो होते हैं जो सड़े गले, डेड या डिकेइंग, मृत या सड़े गले ऑब्जेक्ट पर ग्रो करते हैं, उगते हैं। ठीक है, तो वहां से ये न्यूट्रिशन लेते हैं। ये क्या करते हैं, मान लीजिए ये कोई ऑब्जेक्ट है, सड़ रहा है, ठीक है, इस पे कोई सैप्रोफाइट उगा, मान लीजिए हमने एक एग्जांपल ले लिया, मान लीजिए मशरूम है, उग रहा है, तो ये क्या करता है, ये इस डेड बॉडी को या ये जो बॉडी गल रही है, ठीक है, इसको पूरा गला देंगे, लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट कर देंगे, सॉलिड को किस में बदल देंगे, लिक्विड में, और फिर इससे न्यूट्रिशन ले लेंगे, अपना पोषण ले लेंगे। तो ये सब हम देखेंगे। तो हमें क्या आंसर मिला, हमारा जो आंसर हो गया वो ए, ऑटोट्रॉफ कहेंगे। अगर आपको नहीं समझ में आता तो वीडियो को थोड़ा पीछे ले जाके फिर से सुने लेक्चर को, आपको समझ में आ जाएगा। नहीं आता तो कमेंट बॉक्स में आप फ्री ही हैं बताने के लिए, पूछने के लिए चीज़ों को, ठीक है। Next, flowering plants that bear flower, फूल फल तथा बीज धारण करने वाले पौधों को क्या कहते हैं? देखिए यहाँ पे पूछ रहा है कि वो, जैसे मान लीजिए अमरूद का पेड़ हो गया, आम का पेड़ हो गया, जिन पे फूल भी लगते हैं, जिन पे फल भी लगते हैं और जिन पे बीज भी आते हों, ऐसे पौधों को हम क्या कहते हैं? तो ऐसे पौधों को हम एंजियोस्पर्म कहते हैं। ठीक है, एंजियोस्पर्म जो शब्द है ये बना है एंजियोन से, जिसका मतलब होता है केस। केस का मतलब यहाँ पे क्या है? कवरिंग, आवरण।
आवरण, ठीक है। और दूसरे शब्द से बना है स्पर्मा। स्पर्मा का मतलब होता है सीड या बीज, ठीक है। तो इसमें क्या है, जो भी सीड होंगे, जैसे मान लीजिए आम, आम का सीड बीज आपको दिख रहा है, वो बाहर से, आम अगर आप देखेंगे, ठीक है, तो बाहर से कवर्ड है, हरे रंग का छिलका होता है ना आम का, अच्छा जब वो पक जाता है तो पीले रंग का हो गया, तो सीड कवर मिलेंगे। मान लीजिए चना आप देखते हो तो चने की अपनी कवरिंग है, छिलका है चने का। मूंगफली देख, मूंगफली नहीं बोलूंगी मैं यहाँ पे, चलिए देखिए, तो चना है, चने का क्या है, एक कवरिंग है, ठीक है, बेस्ट एग्जाम्पल आपको समझ में आ रहा होगा। तो ऐसे सारे सीड, ऐसे सारे बीज जिन पे कवरिंग होती हो, उन्हें हम कहते हैं एंजियोस्पर्म। जैसे आम, अमरूद, ये सब हमारे एंजियोस्पर्म्स हैं, ठीक है। फिर आता है जिम्नोस्पर्म क्या है, जिनमें नेकेड सीड होती है। जिम्नोस का मतलब यहाँ पे देखिए, जिम्नोस शब्द से निकला है, जिसका मतलब होता है नेकेड, नग्न, मतलब कोई कवरिंग ही नहीं होती है सीड पे। और स्पर्मा का मतलब फिर से क्या हो गया, सीड हो गया, ठीक है। तो आप ज़रा, आपने साइकस वगैरह का पेड़ देखा होगा पहाड़ों पे, वहाँ पे कोन होते हैं, मैं कभी पिक्चर में आपको दिखा दूंगी, आप सर्च कर लीजिएगा cycas, cycas C Y C S, कभी सर्च करिए, वहाँ पे आप कोन देखिएगा तो वो जो सीड्स होते हैं ना वो एकदम नेकेड है, वो आपको नग्न अवस्था में दिख रहे हैं, उनके ऊपर कोई कवरिंग नहीं लगी हुई है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एंजियोस्पर्म आंसर हो जाएगा। क्रिप्टोगैम्स क्या होते हैं, क्रिप्टोगैम्स यहाँ देख लीजिए, क्रिप्टोगैम्स ऐसे प्लांट्स होते हैं जिनमें ना तो फूल निकलता है, ना तो फ्लावर हो, मतलब फ्लावर नहीं है, फ्रूट नहीं है, सीड नहीं है, ऐसे प्लांट्स होते हैं। और फर्न क्या होते हैं, फर्न छोटे छोटे होते हैं बिल्कुल भी, आ, आप इनको टेरिडोफाइट, वो जो प्लांट्स वाला मैं आपको पढ़ाऊंगी, जो लोग साइंस से पढ़ रहे हैं उन्हें पता है टेरिडोफाइट वहाँ होता है, ठीक है। अच्छा, कल मैं आपके लिए एक एसआई यूनिट्स की वीडियो लेकर आती हूँ, यूनिट से क्वेश्चंस आते हैं, तो अब धीरे-धीरे हम लोग एक दिन क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर लेते हैं और अगले दिन हम लोग थोड़ा कुछ पढ़ लेते हैं, ठीक है। रोज़ पेपर सॉल्व करना भी ठीक नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसमें पूछ रहा है कौन सा द्विबीजपत्री है, घास, मकई, आम, इनमें से सभी। तो आम यहाँ पे द्विबीजपत्री होगा, ठीक है। ये द्विबीजपत्री क्या होते हैं, डाइकॉटिलिडॉन क्या होते हैं, चना मान लीजिए उसको आपने भिगो दिया, ठीक है, फिर उस चने को आप क्या कर सकते हो, आप दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हो। मतलब मान लीजिए चना है तो ये हो गया चने का एक पार्ट और ये हो गया चने का दो पार्ट। तो ऐसे सीड्स जिनके दो कॉटिलिडॉन्स हों, इन, इन दोनों को हम कहते हैं कॉटिलिडॉन, ठीक है। तो ये बीजपत्री हो गए, तो जिनमें दो कॉटिलिडॉन बन जाए उन्हें हम कहते हैं डाइकॉटिलिडॉन, ठीक है। तो वैसे ही आम है, घास वगैरह नहीं है, घास मकई। अच्छा कैसे पता करते हैं, मान लीजिए नहीं समझ में आया मैम कॉन्सेप्ट, अब कैसे पता करेंगे बीज देख के? तो देखिए जिनकी भी जड़ें, जिन भी पौधों की जो जड़ें हैं ऐसे रेशेदार होंगी, ठीक है, फाइब्रस रूट जिनके पास होगा, समझ रहे हैं, फाइब्रस रूट, रूट दो प्रकार का होता है ना, एक फाइब्रस रूट या एडवेंटिशियस रूट बोल लीजिए और एक बोलते हैं टैप रूट। टैप रूट कौन सा होता है, ये देखिए अभी मैं बताती हूँ आपको यहाँ का कॉन्सेप्ट। ये देखिए, जिसमें एक मेन रूट हो और उससे छोटे-छोटे रूट निकले हों, ये कौन सा रूट हो गया, टैप रूट। तो जिसमें टैप रूट होगा, ठीक है, जिसमें क्या होगा, टैप रूट होगा, वो डाइकॉट होगा, डाइकॉट होगा। और जिसमें फाइब्रस रूट होगा, जैसे घासों की जड़ें आपने देखी होंगी, घास की जड़ देखिए, तो जिसमें फाइब्रस रूट होगा वो वो कौन सा होगा, उसको हम कहेंगे मोनोकॉट। ठीक है, पहले तो ये चिन्ह होता है, कैसे पता करते हैं कि डाइकॉट है कि मोनोकॉट है। मान लीजिए मैं आपको एक छोटा सा प्लांट दे दूं, मैं बताऊं चलो बताइए इसमें कि डाइकॉट है या मोनोकॉट है, तो आप कहेंगे मैम बीज आएगा तब तो पता करेंगे, तो बीज की जरूरत नहीं है, आप रूट देखिए, रूट में अगर टैप रूट है तो डाइकॉट है, फाइब्रस रूट है तो मोनोकॉट है। अच्छा चलिए, आपको मैंने रूट ही नहीं दिया, अब आप और कंफ्यूज, अब कैसे पता चलेगा। तो देखिए बहुत ध्यान से देखिएगा, जिस भी पत्ती में ऐसे अरेंजमेंट हो, ऐसे इस प्रकार का अरेंजमेंट हो, ठीक है, ये वेन्स होती हैं, विनेशन कहते हैं, ये ऐसी विनेशन हो जिसे हम कहते हैं रेटिकुलेट विनेशन। ऐसा कहाँ आपने देखा है, पीपल के पेड़ पत्तियों में देखा है? तो जिसमें भी ऐसी विनेशन पाई जाती हो लीफ में, वो डाइकॉट होगा। आम में, नीम में, पीपल में, बरगद में, अमरूद वगैरह में आपने ऐसी विनेशन देखी हुई है, ठीक है। वहीं अगर आप पत्तियों में इस प्रकार का विनेशन देखें जहां पे ये लाइन पैरेलल दौड़ रही हो ऐसे, वो कौन सा हो जाएगा, वो मोनोकॉट होगा। और इस विनेशन को क्या बोलते हैं, इस विनेशन को कहते हैं पैरेलल विनेशन। कितनी बातें मैंने आपको बताई है कि कैसे पता करेंगे कि डाइकॉट है कि मोनोकॉट है। क्वेश्चन कुछ भी आए, डाइकॉट अगर पूछेगा, मैं फिर से बता रही हूँ, देखिए डाइकॉट होगा तो या तो आपको उसके सीड के बारे में पता हो, आप उसको दो इक्वल भागों में विभाजित कर सकें। अच्छा गेहूं देखिए, गेहूं के बीज को क्या आप दो भागों में विभाजित कर सकते हैं? नहीं, तो वो डाइकॉट नहीं है। पत्ती से कैसे पता करेंगे कि डाइकॉट है, तो उसकी पत्ती में कैसा विनेशन होना चाहिए, ये वाला विनेशन होना चाहिए, ऐसा अरेंजमेंट होना चाहिए। जड़ कैसी होनी चाहिए, तो जड़ जो है टैप रूट होना चाहिए, एक मेन रूट हो और उससे छोटी-छोटी रूट निकली हो। तो अगर ये दो खासियत हो तो आप क्या कहेंगे कि किसका है, ये क्या है, डाइकॉट है।
ठीक है, तो मेरे ख्याल से अब अगर सवाल आता है, आपने घासों की पत्तियां, माफ कीजिएगा, आपने घास की पत्ती या मकई की पत्ती देखी होगी, घास का क्या मकई, अ, मकई या घास का जड़ तक देखा होगा, कुछ तो देखा होगा, उससे आपको पता चल जाएगा कि वो मोनोकॉट है या डाइकॉट है। चलिए आगे देखिए, एक कोशिका प्राणी, इसमें से सिंगल सेल एनिमल कौन सा है? आर्थ्रोपोडा है, स्तनी है, प्रोटोजोअन है, मोलस्का है। देखिए स्तनियों में हम और आप आते हैं, ठीक है, स्तनियों में हम और आप आते हैं तो हम तो एक कोशिकीय है नहीं। मोलस्का में घोंघा आता है, स्नेल वगैरह आते हैं, वो भी एक कोशिकीय नहीं है। आर्थ्रोपोडा में जितने भी कीड़े मकोड़े आप देख रहे हैं, जितने भी कीड़े मकोड़े इस धरती पे हैं, ठीक है, वो सब क्या आर्थ्रोपोडा है, वो भी एक कोशिकीय नहीं है। यहाँ पे क्या मिल गया? प्रोटोजोअन। प्रोटोजोअन एक कोशिकीय जीव होते हैं, एक ही कोशिका के बने होते हैं, यानी नग्न आंखों द्वारा नहीं देखा जा सकता, ये खास बात होती है, ठीक। और क्या बात है, इसमें कौन-कौन से आते हैं, जैसे अमीबा हो गया, पैरामीशियम हो गया, यूग्लीना हो गया, ये सब किसमें आते हैं? प्रोटोजोआ में आते हैं, एनिमल्स, ठीक है। Next, root of banyan tree is, अच्छा कभी आपने बरगद का पेड़ देखा है? मान लीजिए ये कोई बरगद का पेड़ है, आपने देखा होगा कि जड़ें बाहर बाहर तो निकली ही हुई हैं, साथ में ऊपर से नीचे की तरफ भी कुछ जड़ें होती हैं जो धरती के अंदर तक जाके एक स्ट्रॉन्ग बाइंड करती हैं ताकि पेड़ जो है उसको मजबूती मिले। इस रूट को क्या कहते हैं, इसी के बारे में पूछ रहा है। इस रूट को हम अवस्तंभ मूल, ऑप्शन बी, या स्टिल्ट रूट कहते हैं, स्टिल्ट रूट या अवस्तंभ मूल। बरगद के पेड़ पे आपने कुछ ऊपर से नीचे की तरफ आते हुए जड़ों को देखा होगा, और वो जब जड़ें ऊपर से नीचे की तरफ आती हैं तो वो सॉइल में जाती हैं ताकि पेड़ को बाइंड कर सक, करके रखें, ताकि वो खड़ा रहे, क्योंकि विशाल होता है वृक्ष, तो इसीलिए मजबूती प्रदान करने के लिए, ठीक है। Next, water that is absolutely pure and free from any impurity, अशुद्धि से पूर्ण रूप से मुक्त परम शुद्ध जल को कहा जाता है। भाई परम शुद्ध जल को कौन सा कहते हैं? आसूद जल, खनिज जल, झरना का जल, उबाला हुआ जल, बताइए। यहाँ पे आप कहते हैं डिस्टिल्ड वाटर या उबाला हुआ, सॉरी, आसूत जल, डिस्टिल्ड वाटर। इसमें ना कोई इम्प्योरिटी रहती है, ना कोई मिनरल होगा। अच्छा, मिनरल वाटर में क्या होंगे? मिनरल्स होंगे, खनिज मिलेगा। यहाँ बोल रहा है परम शुद्ध जल, कुछ नहीं है। झरने के जल में क्या आपको इम्प्योरिटी नहीं मिलेगी? मिलेगी, बिल्कुल मिलेगी। उबला हुआ जल अगर आप देखेंगे तो क्या ये हंड्रेड परसेंट परम मतलब शुद्ध जल माना जाता है? बिल्कुल नहीं। हंड्रेड पर हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे भी कुछ बैक्टीरिया मिल जाएंगे आपको।
ठीक है, तो डिस्टिल्ड वाटर का यूज या आसुत जल का यूज जनरली लैब में किया जाता है कोई एक्सपेरिमेंट को कैरी आउट करने के लिए। ठीक है, मान लीजिए जल में अगर हम डिस्टिल्ड वाटर नहीं लेते हैं और जल में क्लोरीन हो तो रिएक्शन कर रहे हैं कोई, तो क्लोरीन रिएक्ट करके रिजल्ट परफेक्ट नहीं देगा। तो ऐसे जल की आवश्यकता होती है जिसमें इम्प्योरिटी भी ना हो, कोई घुला हुआ मिनरल भी ना हो, ताकि हमें जो रिजल्ट है वो एक्यूरेट मिले। ठीक है, आगे बढ़िए। यहाँ नेक्स्ट है, देखिए किस पद्धति द्वारा एक विलयन से विलेय प्राप्त किया जा सकता है। बिल्कुल बताइए आप इसमें किस प्रकार से आप किसी सॉल्यूशन में से सॉल्यूट पा सकते हैं। मान लीजिए नमक, पानी और चीनी का घोल है और आपको चीनी प्राप्त करना है, क्या करेंगे? यहाँ पे अवसादन, निस्तारण, आसवन या वाष्पन। वाष्पन कर दीजिए। वाष्पन करने से क्या होगा? लिक्विड जो है, जो सॉल्यूशन है, जो जल है, वो भाप बन के उड़ जाएगा। उसको आप ठंडा करके आप उसको जल को अलग कर लेंगे और जो सॉल्यूट है वो क्या हो गया, अलग हो गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे जल जनित रोग कौन सा है? तो जल जनित रोग कौन सा देखिए, डिप्थीरिया है, टिटनेस है, हेपेटाइटिस है या मलेरिया है। देखते चलते हैं। डिप्थीरिया बैक्टीरियल डिजीज है, टिटनेस बैक्टीरियल है, मलेरिया प्लाज्मोडियम की वजह से होता है, ये आपने पढ़ रखा है, पिछले वीडियो में हमने देखा था। तो यहाँ पे जल से होने वाला रोग कौन सा है? हेपेटाइटिस। हेपेटाइटिस एक जल जनित रोग है, इसमें लिवर मुख्य रूप से अफेक्ट होता है। ठीक है, लिवर। यहाँ देखिए क्वार्ट्ज के अवयव हैं सिलिकॉन तथा क्वार्ट्ज, या जिसे स्फटिक कहते हैं, स्फटिक आपने नाम सुना होगा, स्फटिक की अंगूठी वगैरह लोग पहनते हैं, स्टोन की तरह यूज करते हैं, ग्लास बनाए जाते हैं क्वार्ट्ज से। तो इसमें क्या क्या होता है, एक तो सिलिकॉन हो गया और दूसरा क्या होता है, ऑक्सीजन, सल्फर, नाइट्रोजन या हाइड्रोजन। तो इसमें होता है, मैं आपको बता दूं, ऑक्सीजन। स्फटिक जेमस्टोन की तरह यूज करते हैं, स्फटिक की माला वगैरह आपने सुना होगा। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। इसमें कोई भी प्रॉब्लम होती है किसी क्वेश्चन में तो आप बेझिझक कमेंट बॉक्स में लिखे, स्टूडेंट्स बिल्कुल लिखते हैं, वो पूछते हैं चीज़ों को और मैं हर वक्त उन्हें क्लियर करने की पूरी कोशिश करती हूँ। ठीक है, यहाँ पे लिखिए burning of which causes the most air pollution, इसमें से कौन जलने पर सबसे अधिक वायु प्रदूषण करेगा, ये तो आप भी बता सकते हैं, कोयला, सीएनजी, एलपीजी या हाइड्रोजन। बताइए कौन सा करेगा? बिल्कुल सही है, कौन सा? ऑप्शन ए कोयला। ठीक है, सबसे ज्यादा प्रदूषण करेगा।
ये देखिए, निम्न में से कौन सा पदार्थ जल में नहीं घुलता, ये बताइए बच्चों वाला क्वेश्चन। चलिए बताइए कौन सा नहीं घुलेगा? मिल्क, दूध, हनी, शहद, अल्कोहल, शराब जिसे हम कहते हैं, या तेल, ऑयल। कौन सा नहीं घुलेगा? तेल नहीं घुलेगा जल में। जल में आपने तेल वगैरह डाल के देखा होगा, इतना आपको पता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, यहाँ पे कौन सा व्युत्क्रमी परिवर्तन नहीं है, रिवर्सिबल रिएक्शन नहीं है। मतलब मान लीजिए अगर आपने ए से बी बनाया और अब आप बी से ए नहीं जा सकते, ये चीज पॉसिबल नहीं है। सिर्फ वन डायरेक्शन में रिएक्शन हो रही है, यूनिडायरेक्शनल है, तो आपको ऐसे रिएक्शन बताने हैं। बताइए, अगर जल से भाप बन रहा है तो भाप को फिर आप एक, मतलब अगर, अ, कंडेंस कर लें तो फिर से जल मिल जाएगा, मिल जाएगा, रिवर्सिबल है। लोहा पिघलेगा तो लोहा रहेगा, बिल्कुल रहेगा। भाप का संघनन करिए, वही जो मैंने आपका बताया, संघनन करेंगे भाप को तो क्या मिल जाएगा, जल मिल जाएगा। लेकिन अगर मिट्टी का तेल या केरोसिन, जैसे हम मिट्टी का तेल कहते हैं, अगर इसको आप जलाएंगे तो क्या वापस से आपको मिट्टी का तेल मिलेगा? नहीं मिलेगा। जो भी मिट्टी के तेल को आपने जलाया वो क्या हो गया, वो धुएं के रूप में निकल गया, खत्म हो गया, वो पूरा खत्म हो गया, जल गया वो। तो आपको क्या वापस से केरोसिन मिल रहा है? नहीं मिल रहा। तो यहाँ पे यही ना पूछा, रिवर्सिबल नहीं है, वापस रिवर्स नहीं हो सकता, नहीं हो सकता मिट्टी का तेल। नेक्स्ट, निम्न में से किस पदार्थ के अणुओं में एक ही प्रकार के परमाणु रहते हैं? बताइए किसमें एक ही पर-, प्रकार के परमाणु। ऑप्शन पढ़ गया आपको पता चल जाएगा। ऑक्सीजन, वाटर, वाटर का सूत्र क्या है? एच टू ओ। यहाँ हाइड्रोजन भी है, ऑक्सीजन भी है। सवाल में क्या पूछा है? एक ही प्रकार के। कार्बन डाइऑक्साइड सी ओ टू, फिर से दो प्रकार का हो गया। सल्फर डाइऑक्साइड का क्या हो जाएगा? एस ओ टू, फिर से दो प्रकार का हो गया। तो हमारा जो करेक्ट आंसर है वो क्या हो जाएगा? हमारा जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑक्सीजन, ऑप्शन ए करेक्ट है। एक ही प्रकार के परमाणु, मतलब ऑक्सीजन जो है वो ऑक्सीजन के ही परमाणुओं से मिलकर बना हुआ है। ठीक है, चलिए आगे देखिए। Which of the following formula represent a molecule of oxygen, uh, sorry, ozone, ozone को किस सूत्र द्वारा दर्शाया जाएगा? ये इसमें क्या कुछ बताने की जरूरत है? बिल्कुल नहीं, देखते ही आंसर आना चाहिए। क्या आंसर होता है? ओ थ्री। कहाँ है? ऑप्शन बी करेक्ट है हमारा, ओ थ्री, ये करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट, इसमें से कौन सा मिश्र धातु है? RRB में ये क्वेश्चन आया हुआ था, यही क्वेश्चन RRB में आया था, लेकिन कैसे आया था वहां पे डायरेक्ट मैं बताती हूँ कैसे आया था, अभी आपको याद आएगा। देखिए, क्या आयरन एक मिश्र धातु है? नहीं, आयरन आयरन के ही परमाणुओं से मिलकर बना हुआ है। सोना, गोल्ड, गोल्ड में भी गोल्ड ही होगा भाई, गोल्ड के ही परमाणु होंगे। कॉपर में सिर्फ कॉपर वाले, लेकिन जो स्टेनलेस स्टील है इसमें आपने देखिए यही डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा था कि स्टेनलेस स्टील में क्या-क्या होता है, मतलब अगर ये मिश्र धातु है तो कौन-कौन सी धातुएँ मिलकर स्टेनलेस स्टील बनाती हैं। तो आपने उस समय ऑप्शन पे करेक्ट किया था क्रोमियम, याद आ रहा है, आयरन और कौन सा, कार्बन। तो क्वेश्चन मैं बार-बार कहती हूँ, आप जब पढ़ते हैं तो क्लियरली पढ़ें। यही चीज घुमा फिरा के देखिए हर एग्जाम में आ रही है, आप पेपर देख रहे हैं, आपको आइडिया लग रहा है, बस क्या है चीजों को थोड़ा सा अलग कर देते हैं। यहाँ पे पूछा है मिश्र धातु क्या है, RRB वाले में पूछा था कि स्टेनलेस स्टील किससे बनता है, देख रहे हैं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हमारा क्या है, स्टेनलेस स्टील, ऑप्शन सी। ठीक है, आगे बढ़िए। यहाँ देखिए, इसीलिए मैं कह रही थी कि मैं आपको यूनिट वाली एक वीडियो दे देती हूँ। चलिए, how many erg are there in one joule, एक जूल में कितने अर्ग होते हैं? तो एक जूल में ten to the power seven erg होते हैं। ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। कितने? Ten to the power seven. Next, अच्छा आप मुझे यहाँ जरा बताइए, आपके लिए एक सवाल, जूल किसका मात्रक है? जूल किसका मात्रक है, आप मुझे बताइएगा। ठीक है, चलिए मैं देखती हूँ कितने बताते हैं आप, कितने बताते हैं, मैं यहाँ हिंट दे रही हूँ, अब आप बताइएगा मुझे। नेक्स्ट, यहाँ देखिए, force applied to a machine to do mechanical work is called. किसी मशीन पर यांत्रिकीय कार्य करने हेतु प्रयुक्त बल कहलाता है। मान लीजिए कोई मशीन है, उस पर आप कुछ वर्क करें, ठीक है, मैकेनिकल वर्क कर रहे हैं, फोर्स लगा रहे हैं। मान लीजिए ये बॉक्स रखा हुआ है, इसको आपको मूव करना है, तो आप एक फोर्स लगा रहे हैं, ठीक है, इसी को क्या कहते हैं? लोड कहते हैं, भार दे रहे हैं, प्रयास कर रहे हैं, एफर्ट डाल रहे हैं, निर्गम आउटपुट, आउटपुट तो निकलेगा नहीं, या दक्षता है आपकी, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एफर्ट डाल रहे हैं। आप किसी भी चीज को करने के लिए क्या करते हैं, एफर्ट डालते हैं, प्रयास करते हैं, एक फोर्स लगा रहे हैं। ठीक है, आप क्या कर रहे हैं, आप प्रयास कर रहे हैं, फोर्स लगा रहे हैं कि जिसको आप धकेल रहे हैं वो एक्चुअली में क्या हो जाए, मूव कर जाए। ठीक, आगे, An example of natural magnet, प्राकृतिक चुंबक की बात कर रहा है। देखिए मैग्नेट जो है वो आर्टिफिशियली भी बनाया जा सकता है, लेकिन यहाँ पे प्राकृतिक रूप से पाया जाने वाला पूछ रहा है। तो अगर आपने एनसीईआरटी वगैरह पढ़ी होगी ना, तो आपको एक हिस्ट्री भी मिलेगी कि मैग्नेट की डिस्कवरी कैसे हुई थी। ठीक है, मैग्नस, ये आपको मिलेगा, आप एनसीईआरटी पढ़ोगे तो, नहीं तो मैं जब भी आपको पढ़ाऊंगी मैं खुद ही आपको बता दूंगी। तो यहाँ पे पूछ रहा है कि नेचुरल मैग्नेट, प्राकृतिक जो मैग्नेट है, चुंबक है, ये कहाँ से प्राप्त होता है? लोहे से, स्टील से, लोडस्टोन से, या इनमें से कोई नहीं। तो मैं आपको बता दूं यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो है चुंबक पत्थर या लोडस्टोन, ये एक प्राकृतिक चुंबक है। ठीक है, एसआई यूनिट, एरिया का एसआई यूनिट क्या होता है? देखिए ये बहुत इजी सवाल है, इसको बताइए। Millimetre square, centimetre square, metre square या किलोमीटर स्क्वायर? एरिया का एसआई यूनिट क्या होगा? एरिया का एसआई यूनिट होता है मीटर स्क्वायर। ठीक है, क्या होगा? Metre square. Next, force can be measured using a, बल को मापा जा सकता है। बल मापनी हो तो किससे मापेंगे? स्प्रिंग तुला के द्वारा, थर्मामीटर के द्वारा, कैलोरीमीटर के द्वारा, इनमें से कोई नहीं। थर्मामीटर से क्या फोर्स नापते हैं? नहीं, शरीर का तापमान या किसी भी वस्तु का तापमान नापते हैं, तो ये तो होने से रहा। ठीक, कैलोरीमीटर, ये बताइए मुझे आप, कैलोरीमीटर बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आता है कैलोरीमीटर का उपयोग किसके लिए करते हैं? मैं आपको आंसर बता रही हूँ। फोर्स को अगर मेजर करना हो, बल को मापा जाता है एक स्प्रिंग तुला के द्वारा, स्प्रिंग बैलेंस के द्वारा। ठीक है, स्प्रिंग बैलेंस आप सभी ने देखा ही होगा ना, वो ऐसे स्प्रिंग की तरह होता है और यहाँ पे एक हुक लगी होती है। आप यहाँ पे वस्तु को रखिए और आप उसको उठाएंगे तो आप मतलब यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा वो कितने किलोग्राम वगैरह का है। तो मुझे बताइए स्प्रिंग बैलेंस होगा, थर्मामीटर, हाँ स्प्रिंग बैलेंस ही होगा, माफ कीजिए। कैलोरीमीटर आप मुझे बताइएगा कि इसका उपयोग किसमें करते हैं। ठीक है, चलिए ये देखिए, घर्षण को अगर बढ़ाना हो तो क्या करेंगे? तेल का प्रयोग करेंगे, सतहों पर नमी द्वारा, खुरदुरे सतहों द्वारा, इनमें से कोई नहीं। देखिए घर्षण जो है अगर इसे ज्यादा करना हो तो सतह को खुरदुरी करनी पड़ेगी। ये बात आप समझिए कैसे। मान लीजिए कोई खुरदुरी सतह है, ठीक है, ये खुरदुरी सतह है और आप अपना आ, कैसे आप मैं को मैं बताऊं, चलिए ऐसे समझ लीजिए। मान लीजिए गाड़ियां, गाड़ियों के टायर्स आपने देखे हैं, वो एकदम से चिकने नहीं होते हैं, उनमें थोड़े थोड़े से ऐसे मान लीजिए ये है तो इस पे कटे कटे से भी होते हैं, ठीक है, ऐसे ऐसे टाइप का होता है। ये क्यों होता है? ताकि घर्षण बढ़े। घर्षण अगर कम हो गया ना तो चीज़ें स्लिप कर जाएंगी। आप कभी कहीं पे गीला है या कहीं काई लगी हुई है, आप जब उस पे पैर रखते हो तो आप स्लिप कर जाते हो। क्यों? क्योंकि घर्षण कम है। ठीक है, तो टायर और रोड के बीच में जितना ज़्यादा घर्षण होगा उतना ही क्या होगा, अच्छा जब घर्षण ज़्यादा होगा उतना ही घिसाव भी होगा, टायर घिसता भी है। आपने शर्ट की कॉलर देखिए, आपके गर्दन और शर्ट के बीच में घिसाव होता रहता है, इसीलिए क्या है, कॉलर जो होती है वो फटती भी जल्दी है।
ठीक है, तो घर्षण को ज्यादा करने के लिए आपको किसी भी सतह को क्या करना होगा, खुरदुरा बना देना होगा। इससे क्या होगा, घर्षण ज्यादा हो जाएगा। गाड़ी वगैरह या चप्पल, चप्पलों के नीचे देखिए आजकल चप्पलों के नीचे प्लेन नहीं होता, वो थोड़ा सा कैसे कैसे कटे कटे से होते हैं, थोड़े गैप्स होते हैं उसमें, इसीलिए होते हैं ताकि पर्सन गिरे ना। पता चले बरसात हुई और प्लेन वाला चप्पल पहन के एकदम सपाट वाला निकले और वहीं गिर गए, तो ऐसा भी नहीं होता। तो सतह को क्या करनी है, खुरदुरी करनी है फ्रिक्शन को बढ़ाने के लिए। चलिए next, ability to do work, ये बच्चों वाला डेफिनेशन पूछा है। क्या होता है ability to do work? Power होती है, एनर्जी होती है, मास होती है कि हीट होती है, शक्ति है, ऊर्जा है, द्रव्यमान है या उष्मा है। कार्य करने का सामर्थ्य कहलाता है एनर्जी या ऊर्जा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी करेक्ट है। ठीक है, बी। यहाँ देखिए, जब एक न्यूटन का फोर्स, ठीक है, फोर्स कितना, वन न्यूटन, और एरिया कितनी है, वन, वन मीटर स्क्वायर। जब हम वन मीटर स्क्वायर एरिया पे परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर का मतलब होता है नाइन्टी डिग्री पे एक न्यूटन का फोर्स लगाते हैं तो क्या प्रेशर होता है। यहाँ पे इनडायरेक्टली आपसे प्रेशर का डेफिनेशन दिया हुआ है और आपसे यूनिट पूछ रहा है। तो एक जूल, एक वॉट, एक पास्कल या एक फेराड, क्या होगा आंसर में? जूल तो आप मुझे बताएंगे ना कि किसका है मात्रक, वो आप मुझे बताएंगे। वॉट किसका होता है, कैसे कहते हैं सौ वाट का बल्ब, पावर का, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर होगा वन पास्कल। प्रेशर की यूनिट क्या हो गई, पास्कल हो गई। ऑप्शन बी करेक्ट है। आप मुझे बताइए जूल, देखिए बार बार जूल आ रहा है इसलिए मैं आपसे कह रही हूँ, जूल का मात्रक आप मुझे बताएंगे, किसका मात्रक है जूल, आप मुझे बताएंगे। अगला है बल को मापा जा सकता है, फिर से वही क्वेश्चन देखिए, सॉरी रिपीट हो गया, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, स्प्रिंग तुला के द्वारा। ये यहाँ देखिए, एक कंघी के कागज के छोटे टुकड़े को आकर्षित करने का कारण है, बचपन में किया होगा सबने, वो कंघी लेकर बाल में रगड़ के फिर उसके बाद क्या करते हैं, जैसे ही पेपर के पीस होते हैं उसके पास ले आते हैं तो क्या होता है, वो जो है पेपर वो आकर्षित हो जाता है। घर्षण जनित बल के वजह से, चुंबकीय बल की वजह से, गुरुत्वीय बल या स्थिर वैद्युतिकीय बल, क्यों होगा, ये होगा स्थिर वैद्युतिकीय बल। ठीक है, बचपन में सबने किया होगा ये। चलिए ये आज का सवाल है शायद, हाँ ये लास्ट क्वेश्चन और ये आपके लिए। एंगस्ट्रम क्या मापता है? एंगस्ट्रम क्या मापता है? द्रव की मात्रा, प्रकाश तरंगों की लंबाई, केबलों की लंबाई या जहाजों की चाल? आप मुझे ये बताएंगे। और ये भी बताएंगे कि एक एंगस्ट्रॉम जो है वो कितने, हम्म, कितने मीटर के बराबर होता है।
आपको आज ज़्यादा होमवर्क दिया है मैंने, तो आप एक जगह नोट कर लेंगे कि मैंने क्या-क्या पूछा और आप लाइन से आंसर दीजिए। एंगस्ट्रॉम क्या नापता है ये बताइए, और एक एंगस्ट्रॉम में कितने मीटर होते हैं ये भी आप लिखेंगे, क्वेश्चन ये भी आता है। तो एसआई यूनिट से रिलेटेड आपको वीडियो मैं जल्दी प्रोवाइड करूंगी। बहुत बहुत धन्यवाद आपका वीडियो देखने के लिए। वीडियो को लाइक करें अगर आपको अच्छी लगती है। अच्छा, मैं telegram app का लिंक, ठीक है, आपको दे दे रही हूँ, आप चाहें तो उस ग्रुप को ज्वाइन कर लें ताकि मुझे कोई भी पीडीएफ डालनी हो तो मैं डाल सकूं और आप वहां से फिर आ, क्या करेंगे, आप उसको ले लीजिएगा पीडीएफ को, ठीक है। तो ये एक चीज़ हो सकती है आपके लिए, खास करके करंट अफेयर्स वगैरह जब मुझे आपको देना होगा तो पीडीएफ फॉर्मेट में आपको telegram app से मिल जाएगा आराम से। चलिए, तब तक के लिए फिर मिलते हैं कल एक अच्छी वीडियो के साथ। तब तक स्वस्थ रहिए, अपना ख्याल रखिए, पढ़ते रहिएगा और बहुत बहुत धन्यवाद।